Good morning, dear students. Under the sources of ancient Indian history, today we shall discuss about the archaeological sources. जो Archaeological Sources हमारे पास हैं उसका हम सांस्कृतिक दृष्टि से अवलोकन करेंगे। Archaeological Sources वो सोर्सेज हैं जो कि हमारे पास प्राथमिक रूप से उपलब्ध हैं, यानी जो प्रमाण आज भी हमारे पास उपलब्ध हैं और उनसे संस्कृति, इतिहास के विषय में अवलोकन किया जा सकता है। इसमें हम इंक्लूड कर सकते हैं जो हमारे पास मटेरियल रिमेन्स जिसको आप कहते हैं, अर्थात वो अवशेष जो विद्यमान हैं भौतिक रूप में, जो विद्यमान है हमारे पास किसी आकृति के रूप में, किसी अवशेष के रूप में, उन्हें जो है वो पुरातात्विक स्रोत कहा जाता है, Archaeological Sources कहे जाते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इंस्क्रिप्शंस की। वैसे तो जो इंस्क्रिप्शन जिसके अभिलेख कहते हैं, the study of inscription is called epigraphy. और सबसे पहले यूनान के शासक डेरियस ने जो है वो इंस्क्रिप्शन जारी करने की परंपरा शुरू की थी। भारत में अशोक ने अभिलेख जारी करने की परंपरा प्रारंभ की थी। इंस्क्रिप्शन का जो कल्चरल महत्व है वो इस बात से है कि इंस्क्रिप्शन में जहाँ एक और भाषा, लिपि का ज्ञान होता है, वहीं दूसरी तरफ तत्कालीन शासन पद्धति, तत्कालीन परंपराएं, रीति रिवाज, तत्कालीन धर्म, राज्य विस्तार, राज्य की रुचि और इसके अतिरिक्त जो लोगों की सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक परिदृश्य था उसके विषय में भी इंस्क्रिप्शन से जानकारी प्राप्त होती है। अशोक के जो अभिलेख है उन अभिलेखों में जहां एक और अशोक के धम्म का ज्ञान प्राप्त होता है, वहीं दूसरी तरफ जो तत्कालीन सामाजिक सांस्कृतिक जो स्थिति थी उसके विषय में भी इन इंस्क्रिप्शन से ज्ञान प्राप्त होता है। तत् उसके पश्चात जो गुप्त काल है या हर्षवर्धन है या चोल है, चालुक्य है या फिर आपके पास पल्लव शासक है, इन्होंने समय समय पर कई इंस्क्रिप्शन जारी किए थे और उन इंस्क्रिप्शन से भी हमें महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होती है। उदाहरण के लिए मैं आपको कोट करके ये बता सकता हूँ कि भानुगुप्त का जो अभिलेख है जो कि एरंड से प्राप्त हुआ था, छठी सातवीं शताब्दी ईस्वी में, उस अभिलेख में सती प्रथा का उल्लेख किया गया है, जिससे कि हम यह प्रमाणिक कर सकते हैं कि भारत में सातवीं शताब्दी ईस्वी पूर्व में सती प्रथा का भी प्रचलन रहा होगा। तो ये इंस्क्रिप्शन हमारे कल्चरल को जो है वो एक प्रकार से प्रदर्शित भी करते हैं। दूसरा है कॉइन्स। सिक्के भी जहाँ एक और आर्थिक मजबूती को या आर्थिक परिदृश्य को दर्शाता है, वहीं दूसरी तरफ जो है सांस्कृतिक जो विशेषताएं हैं उसको भी प्रदर्शित करते हैं। विभिन्न काल में, विभिन्न अवस्थाओं में भिन्न भिन्न सिक्के जारी किए गए, जहाँ एक और धातुओं के ज्ञान का जो महत्व है उसे साबित किया जा सकता है, उसके विषय में जानकारी प्राप्त की जा सकती है। वहीं दूसरी तरफ विज्ञान और तकनीकी की दृष्टि से तत्कालीन लोग कितने जो है वो उन्नत थे उसकी जानकारी भी सिक्कों से प्राप्त होती है। राजा की व्यक्तिगत रुचि और इसके साथ साथ जो भाषा है, लिपि है जो कि सिक्कों पर अंकित की गई, तिथि जो सिक्कों पर अंकित की गई, संवत जो सिक्कों पर जारी किया गया, और इसके साथ साथ जो तत्कालीन राज्य के अंदर विस्तार की जो सीमाएं थी वो भी प्रदर्शित होती है। और इतना ही नहीं, जो तत्कालीन आर्थिक दृश्य दृश्य जो था उसको भी सिक्कों के अध्ययन माध्यम माध्यम से जो है वो अध्ययन किया जा सकता है। सांस्कृतिक दृष्टि से सिक्कों पर जो चित्र अंकित किए जाते थे, चाहे वो सूर्य का चित्र है, चंद्रमा का चित्र है, या पेड़ या पक्षी का चित्र है, या किसी पर्वत का चित्र है, वो हम ये मान सकते हैं कि वो हमारी संस्कृति के अभिन्न अंग रहे होंगे। इसलिए वहाँ से धार्मिक स्थिति और व्यक्तिगत रुचि की जानकारी भी सिक्कों से प्राप्त होती है। तो सिक्के भी हमारी संस्कृति का एक महत्वपूर्ण भाग माना जा सकता है। नेक्स्ट जो मॉन्यूमेंट्स हैं, मॉन्यूमेंट्स में हम बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड कर सकते हैं। वो मॉन्यूमेंट्स जो है वो श्राइन हो सकती है, मॉस्क्यू हो सकता है, वो मॉन्यूमेंट्स जो है वो ग्रेवयार्ड हो सकता है, या <clears throat> आप ये कह सकते हैं कि किसी का मकबरा हो सकता है। तो अलग अलग जो मॉन्यूमेंट्स हैं या किसी के आगमन पर बनाया गया स्मारक हो सकता है। तो महत्वपूर्ण जो मॉन्यूमेंट्स हैं वो भी हमारी जहाँ एक और स्थापत्य कला को प्रदर्शित करते हैं, वहीं दूसरी तरफ जो हमारे पास तत्कालीन उपलब्ध तकनीकी है, ज्ञान है, जो संस्कृति है, उसका प्रभाव जो है मॉन्यूमेंट के माध्यम से जो प्रदर्शित किया जाता है। तो ये भी एक महत्वपूर्ण हमारे पास Archaeological Sources हैं जो कि हमारी संस्कृति को और हमारे इतिहास को प्रदर्शित करते हैं। इसके अतिरिक्त जो रिमेन्स है, विशेष करके जो मटेरियल रिमेन्स जिसकी मैं बात कर रहा था, मटेरियल रिमेन्स में ये सारी चीज़ें आपके पास आती है। इम्प्लीमेंट्स हो सकता है, वेपन्स हो सकते हैं, आपके पास जो है वो मेटल का टुकड़ा हो सकता है, पॉटरी हो सकती है, किसी विखंडित मंदिर के जो है वो अवशेष हो सकते हैं। तो ये बहुत सारा जो मटेरियल रिमेन्स है वो भी तत्कालीन इतिहास और संस्कृति के विषय में बहुत कुछ चीज़ें बयां करता है। उससे जहाँ मटेरियल के बारे में जानकारी होती है कि किन किन जो धातु है या अधातुएं हैं, जो भौतिक पदार्थ है, लोगों में क्या रुचि थी और चाहे वो भवन का निर्माण हो, चाहे वो महल का निर्माण हो या किले का निर्माण हो या फिर किसी स्मारक का निर्माण हो, उसमें किस प्रकार की सामग्री जो है वो यूज़ की जाती थी, इसके विषय में भी जानकारी जो है वो उस मटेरियल रिमेन से प्राप्त होती है। और साथ में जो तकनीकी थी उसको बनाने में किस प्रकार की विधि का प्रयोग किया जाता है। अगर हम बात करें अजंता एलोरा की गुफाओं की बात करें या भीमबेटका की गुफाओं की बात करें या हमारे पास जो मैसूर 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 की जो पहाड़ियाँ हैं वहाँ पर जो प्राप्त हुई हैं, वो हमारे पास हम ये कह सकते हैं कि एक प्रकार के मटेरियल रिमेन्स हैं, उनसे आज हमें तत्कालीन संस्कृति और तत्कालीन इतिहास का ज्ञान प्राप्त होता है। इसी तरह से पैलेस हैं, फोर्ट्स हैं, ये भी हमारे पास Archaeological Sources के महत्वपूर्ण जो है वो स्रोत हैं। जो पैलेस हैं और हमारे पास फोर्ट्स हैं, वो हम ये कह सकते हैं कि तत्कालीन सांस्कृतिक केंद्र के रूप में विकसित हुए थे, जहां इन किलों के अंदर एक विशिष्ट संस्कृति का जो है उद्भव हुआ था, एक विशिष्ट संस्कृति पली बढ़ी। वहीं महलों के अंदर जो है वो भारतीय संस्कृति का प्रतिबिंब जो है वो विशेष रूप से प्राप्त होता है। हम ये कह सकते हैं कि ये जो महल हैं वो तत्कालीन संस्कृति के प्रतिनिधित्व को प्रदर्शित करते थे, क्योंकि महलों से जो झलक आम लोगों को प्राप्त होती थी उसका जनता अनुसरण करती थी और जनता में वो चीज़ें लोकप्रिय होती थी, चाहे पोशाक को लेकर के बात हो, चाहे श्रृंगार को लेकर के बात हो, या चाहे जेवरात को लेकर के बात हो, या तत्कालीन जो आचार व्यवहार के नियम होते थे उनकी बात हो, वो तत्कालीन समाज और संस्कृति में अपनाया जाता था, जिनका प्रदर्शन जो है वो महलों के अंदर रॉयल फैमिलीज द्वारा किया जाता था। ये भी सांस्कृतिक दृष्टि से और ऐतिहासिक दृष्टि से महत्वपूर्ण Archaeological Sources माने जा सकते हैं। पॉटरी भी जो है वो एक प्रकार का अभिन्न अंग रहा है और समय समय पर आप ये चीज़ पढ़ते आ रहे हैं, जैसे रेड वेयर है या ब्लैक एंड रेड वेयर है या north northern black polished ware है, इन सब विषय में मृदभांड के विषय में आप पढ़ चुके हैं। ये अलग अलग संस्कृति का प्रतिनिधित्व करते थे। जोरे संस्कृति का नाम आपने सुना है, नर्मदा संस्कृति का नाम आपने सुना है, कायथा संस्कृति का नाम आपने सुना है। ये ऐसी संस्कृतियां थी जिनके विषय में हमें पॉटरी से अत्यधिक जानकारी प्राप्त होती है, तत्कालीन सांस्कृतिक झलक जो प्राप्त होती है। पेंटिंग्स के विषय में भीमबेटका का नाम मैंने इससे पहले भी लिया था, जहां से कि पाषाणकालीन जो चित्रकला है वो प्राप्त हुई है, जिसमें कि मनुष्य के और पशुओं के चित्र बनाए गए हैं, शिकार करते हुए चित्रों को प्रदर्शित किया गया है। तो इससे भी हमें ये जानकारी प्राप्त होती है कि ये हमारी संस्कृति का अभिन्न अंग रहा था। अर्थात शुरू में आदमी आखेटक के रूप में, संग्रहक के रूप में जीवन प्रदर्शित करता रहा है और उसके पश्चात धीरे धीरे जिस जब आग की खोज हुई, पहिए का आविष्कार हुआ या आ, हम ये कह सकते हैं कि लोहे का आगमन हुआ, तो भारतीय संस्कृति के अंदर कई प्रकार के परिवर्तन हुए। अजंता एलोरा की जो गुफाएं हैं वहां से जहां बौद्धकालीन संस्कृति का प्रदर्शित हो, प्रदर्शन होता है, वहीं जो भारतीय संस्कृति है उसका विदेशों में किस प्रकार प्रभाव था उसका भी जो है वो हमें मार्मिक चित्रण प्राप्त होता है। साथ में मृत्युशैया पर पड़ी राजकुमारी हैं या बुद्ध का गृह त्याग है, ये ऐसे मार्मिक दृश्य हैं जो कि भारतीय संस्कृति के मार्मत्व को दर्शाते हैं। तो ये हमारे पास जो पेंटिंग्स हैं वो भी भारतीय संस्कृति और भारतीय इतिहास के अमूल्य स्रोत के रूप में माने जा सकते हैं। नेक्स्ट है जो इम्प्लीमेंट्स है, वेपन्स हैं। किस प्रकार के जो इम्प्लीमेंट्स है, चाहे वो खेती बाड़ी में प्रयोग किए जाते हो या कृषि कार्य में परिवर्तन प्रयोग किए जाते हो या वेपन्स है युद्ध में जो है वो भाला है, तलवार है, ढाल है, खड़ग है, आर्मर्स हैं, ये जो यूज़ किए जाते हैं ये हमें महत्वपूर्ण जानकारियां प्राप्त देते हैं। जैसे कि हम ये कह सकते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग जो थे वो लोहे से परिचित नहीं थे। क्यों नहीं थे? क्योंकि तत्कालीन संस्कृति से हमें कहीं भी किसी भी प्रकार के जो आयरन के अवशेष है वो प्राप्त नहीं हुए हैं। तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि ये जो वेपन्स है, इम्प्लीमेंट्स है, उससे जहां एक और घरेलू संस्कृति या घरेलू जो व्यवहार है या घरेलू जो लोकाचार है उसकी जानकारी प्राप्त होती है, वहीं दूसरी तरफ हमें धातुओं के विषय में, तकनीकी के विषय में, युद्ध कलाओं के विषय में, युद्ध नीतियों के विषय में और युद्ध परंपराओं के विषय में भी जानकारी प्राप्त होती है। इसलिए ये भी महत्वपूर्ण स्रोत के रूप में माने जा सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो कॉस्ट्यूम्स है, ऑर्नामेंट्स हैं, जैसे कि हड़प्पा से वैरायटी बॉक्स मिला है और हड़प्पा संस्कृति से जो वो कांसे के शीशे प्राप्त हुए हैं उसका प्रयोग करते हैं। इसी तरह से कजरे के जो चिन्ह हैं वो भी प्राप्त हुए हैं, लिपस्टिक के चिन्ह प्राप्त हुए हैं और साथ में जो चांदी है या सोना है या बहुमूल्य जो रत्न है, जो बहुमूल्य पत्थर है या हाथी दांत है, उनका भारतीय संस्कृति में प्रयोग होता रहा है जेवर के रूप में, ऑर्नामेंट्स के रूप में। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि यहाँ से भी भारतीय संस्कृति का प्रदर्शन होता है, भारतीय इतिहास की जानकारी प्राप्त होती है। जो फॉसिल्स है, जीवाश्म है, चाहे हमारे पास वो आ, जीवित पदार्थ, जो जीवित पदार्थ उसके अवशेष प्राप्त हुए हो, या हमारे पास जो है वो वनस्पतियों के अवशेष प्राप्त हुए हो, इन अवशेषों से, जीवाश्मों से हमें जहाँ एक और काल निर्धारण करने में सहायता प्राप्त होती है, वहीं दूसरी तरफ हमें इस चीज़ की भी जानकारी प्राप्त होती है कि तत्कालीन समय के जीव जंतु कैसे थे, मानव का विकास कैसे हुआ। पिकिंग मैन का नाम आपने सुना है, निएंडरथल का मैन, मैन का आपने सुना है, होमोसेपियंस का नाम आपने सुना है, होमोसेपियंस सेपियंस का नाम हम आपने सुना है। तो ये हम ये कह सकते हैं कि फॉसिल्स ही थे जिन फॉसिल्स के माध्यम से जो है वो भारतीय संस्कृति या इवोल्यूशन ऑफ मैन है, इवोल्यूशन ऑफ कल्चर है, उसकी जानकारी प्राप्त होती है। स्टैच्यूज हैं, जो मूर्तियां हैं वो विभिन्न काल में प्रदर्शित की गई, अर्थात विभिन्न समय में जो है वो हम ये कह सकते हैं कि कलाओं के मूर्तियों को बनाने की कौन-कौन सी कलाएं थी, विधाएं थी। गांधार कला का नाम हम सुनते आ रहे हैं, मथुरा कला का नाम हम सुनते आ रहे हैं, और ये ऐसे जो मूर्तियां हैं जो विभिन्न समय पर, चाहे वो धार्मिक मूर्तियां रही हो या देवी देवताओं की मूर्तियां रही हो, या हम कह सकते हैं कि सामान्य जो मानव है, पशु पक्षियों की मूर्तियां रही हो, उससे तत्कालीन संस्कृति की झलक अवश्य प्राप्त होती है। संस्कृति पर धर्म का क्या प्रभाव था, उस चीज से इसी बात की जो है वो हमें जानकारी प्राप्त होती है, पुष्टि होती है कि तत्कालीन कला केंद्रों में धार्मिक मूर्तियों को, देवी देवताओं को प्राथमिकता प्रदान की जाती थी। बिल्डिंग्स में हमारे पास कई प्रकार के आते हैं, जैसे कि आ, हम ये कह सकते हैं कि मॉन्यूमेंट्स के रूप में जैसे हम टेम्पल्स लेते हैं, बिल्डिंग्स के रूप में जैसे हमने जो पैलेसेस हैं, महल हैं, इसके विषय में अभी डिस्कस किया। इसके अतिरिक्त हमारे पास और भी ऐसी कई मेमोरियल बिल्डिंग्स हैं जो कि तत्कालीन स्थापत्य कला को प्रदर्शित करती है। मंदिरों की अगर हम बात करें, गुप्त काल में ही नागर शैली का विकास जो है वो उत्तर भारत में प्रारंभ हो चुका था। भीतरी गांव का मंदिर है या भुमरा में शिव मंदिर है या पार्वती का मंदिर है, इनके विषय में हमें गुप्त काल में के समय से जानकारी प्राप्त होती आ रही है और आज भी वो हमारे पास जो है प्रमाणिक रूप में उपलब्ध हैं। ठीक उसी तरह से मध्य भारत में बेसर शैली का जो है वो उद्भव हुआ था, दक्षिण भारत में द्रविड़ शैली का उद्भव हुआ था, और जो यहाँ पर रहने के जो आवास स्थल है, ड्वेलिंग प्लेसेस हैं, उसके विषय में भी समय समय पर परिवर्तन होते चले गए थे। सिंधु घाटी सभ्यता के विषय में हम पढ़ते आ रहे हैं कि वहाँ पर जो है वो किसका प्रयोग किया जाता था, वहाँ पर ईंटों का, पक्की ईंटों का प्रयोग किया जाता था, पत्थरों का प्रयोग नहीं किया जाता था। ठीक उसी तरह से जिप्सम का प्रयोग करते थे और जो उनकी नालियां होती थी।
या आप कह सकते हैं जो ड्रेनेज होती थी वो बड़े उत्तम किस्म की होती थी। जो आवास स्थल है वो दो मंजिले भी बनाए जाते थे, अलग जो किचन का प्रावधान उसमें होता था, प्रत्येक घर के अंदर जो है वो एक बाथरूम बना होता था। तो ये जो बिल्डिंग्स है वो हमारी जो डे टू डे लाइफ है उसके विषय में भी जो जानकारी प्रदान करते हैं, तो इसलिए वो भी महत्वपूर्ण हमारे संस्कृति के, हमारे इतिहास के, हमारे स्रोत जो है वो महत्वपूर्ण माने जा सकते हैं। जो मोहरे हैं, सील्स जिसको आप कहते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता में कई प्रकार की सीलें प्राप्त हुई है, सर्कुलर सील भी प्राप्त हुई है, चकोर सील भी प्राप्त हुई है, उन सीलों के ऊपर विभिन्न प्रकार के चित्र भी प्राप्त हुए हैं और पाशुपति का चित्र है, मदर गॉडेस का चित्र है। तो ये हम ये प्रदर्शित करते हैं कि वो जो मोहरें थी उनमें हमारी जो मान्यताएं हैं, परंपराएं हैं, धार्मिक परिदृश्य हैं, हमारे जो वस्त्र परिधान हैं, हमारी जो भोजन की आदतें हैं, उसकी भी हमें जानकारी प्राप्त होती हैं। तो ठीक उसी तरह से जैसे हमारे पास बाद में धीरे धीरे सिक्के जो हैं वो चाहे पंचमार्क कौन रहे हो या धातुओं के जारी किए जाने वाले सिक्के रहे हो, इनकी जानकारी प्राप्त होती है। तो उसी प्रकार जो है सीलों से भी हमें तत्कालीन व्यापार, वाणिज्य और विदेशों के साथ संबंध, मेसोपोटामिया की सीलें यहाँ पर मिले हैं और आरिका मेडू में जो है वो विशेष प्रकार के कई प्रकार की सीलें जो है वो यहाँ पर प्राप्त हुई हैं। तो इससे हमें तत्कालीन जानकारी प्राप्त होती है। कुछ ऐसी सीलें भी मिली हैं जो विभिन्न व्यापारियों द्वारा जारी की जाती थी, तो वो एक हमारे पास तत्कालीन व्यापार और वाणिज्य की भी जानकारी प्रदान करते हैं। ग्रेन्स हैं जो हमारे पास उपलब्ध हुए हैं, चाहे वो सिंधु घाटी सभ्यता में इस बात की जानकारी मिली है कि वो जौ का सेवन करते थे या गेहूं से भी परिचित थे, या हम कह सकते हैं विभिन्न प्रकार के जो है वो अनाज उसका प्रयोग करते थे, मसूर की दाल का प्रयोग करते थे, उड़द की दाल का प्रयोग करते थे। तो ये हमें जो अवशेष प्राप्त हुए हैं वो हमारी भोजन की आदतों को, हमारी जो डे टू डे लाइफ है उसके विषय में प्रकाश प्रदान करते हैं। तो इसलिए ये हमारे पास बहुत महत्वपूर्ण हम कह सकते हैं कि मटेरियल रिमेन्स हैं, अवशेष हैं, जो कि हमारी इतिहास और हमारी संस्कृति को प्रदर्शित करते हैं। So this is all about this topic. Assignments for the day is, आपने जो असाइनमेंट्स है वो क्या करनी है आज, जो पुरातात्विक स्रोत है, आपने Secular Sources नहीं करने हैं जो उसका हम पहले कवर कर चुके हैं। आपने करना है सिर्फ जो पुरातात्विक स्रोत है। पुरातात्विक स्रोत किस प्रकार भारतीय इतिहास और संस्कृति को प्रदर्शित करने के लिए या जानकारी प्राप्त करने के लिए महत्वपूर्ण स्रोत हैं, उसके विषय में 300 शब्दों में या 200 शब्दों में आपने एक जो आज के असाइनमेंट है उसको कंप्लीट करना है और ग्रुप में पोस्ट करना है। So have a good time, have a nice day, thank you very much.